तमाम धार्मिक स्थल अपनी अपनी मान्यताओं पर प्रख्यात होते हैं, लेकिन आज यूपी के एक ऐसे मंदिर के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं जिसकी कहानी हर किसी के लिए बड़ी रोचक है। बिल्कुल सही सुना आपने, ये वही Dudheshwar Nath Mahadev का मंदिर है जो Ballia जिले के गणवार थाना क्षेत्र के बरवा गांव में स्थित है। हर किसी के मनोकामनाओं को पूरा करने वाला इस स्थान पर भक्तों की भारी भीड़ लगती है। सबसे बड़ी खासियत तो ये है कि इस आस्था के बड़े केंद्र पर न केवल Hindu बल्कि मुस्लिम समुदाय का भी एक भारी हुजूम देखने को मिलता है। आइए जानते हैं।
हमारा नाम उमर अली अंसारी बरवा के रहने वाले हैं इसी
कैसा मंदिर है, कैसे स्थापना हुआ, क्या जानकारी है?
और सामना जानकारी पहले यहाँ बड़ का वृक्ष था, उसी में shivling का एक था जिसके गांव पूर्वजों ने पूजा करते थे। उसके बाद बर के पेड़ ख़त्म हो गया। ख़त्म होने के बाद उस स्थान को चबूतरे रूप में दे दिया गया, माने चौतरा बीच में वो शिव जी के। और उसके बाद यहाँ बहुत दिनों के बाद इस चौतरे के बगल पर इसी पर ये मंदिर का निर्माण किया गया।
shivling कैसे आया?
वही लिंग जो था वो है ना पत्थर, वह बहुत नीचे से गया हुआ है। बड़ के पेड़ कोड़ने के बाद लोगों ने खोद करके देखा कि कितने नीचे तक गया है। खोदने के बाद वो पत्थर जो नीचे मोटा होता जाता था और उसके बाद उसको जाने के बाद जो कोड़ रहा था उसे बिच्छी मारा। मारने के बाद परेशान गाँव वालों ने कहा कि भाई छोड़ दो, अब कोड़ने की जरूरत को। उसके बाद बंद करके इस चौतरा बना गया। जब यहाँ हर साल पूजा पाठ होने लगा शिव जी की, माने पहले भी होता था, उसके बाद और होने लगा। उसके बाद मंदिर का रूप दे दिया गया।
तो आ, क्या यहाँ कैसी मनोकामना पूरी होती है, कहाँ कहाँ?
मनोकामना आदमी लोग आते हैं, कहते हैं कि विश्वनाथ हमारा ये काम हो जाएगा तो मैं आपका कीर्तन कराएंगे और कहना है कि बाल भोज कराएंगे, ये करेंगे, यही मनोकामना। अनोखा होने के बाद वही पूजा होती थी कि जब बारिश वारिश न आने होने के वजह से लोग सारे गांव के किसान बंद घर बंद करके जाते थे, गंगा जल से ला करके जल चढ़ाते थे और चढ़ाने के बाद बाल भोज करते थे, बारिश होती थी।
आपने देखा है बारिश?
अरे कई बार देखा है हमने ज़िंदगी में, कितने बार हर बंद कर गृहस्थ आश्रम में हम भी थे, कोई भी हर नहीं चला था। अगर कोई ना दी तो होके सब गाली दी, ये होता ना।
तो आप मानते हैं इस मंदिर को?
मानने को तो मानते हैं, सभी लोग मानते हैं कि।
यहाँ आप देख सकते हैं, ये मेरे पीछे बाबा दुधेश्वर नाथ का मंदिर है। ये मान्यता है कि ये shivling आप रूपी जमीन के अंदर से निकला हुआ है।
Ballia से सनंदन उपाध्याय, local18।